नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक दिन में जो है वो पाँच नए कोरोना मरीज और कोरोना से एक दिन में हिमाचल प्रदेश में 16 लोगों की मौत हुई है। तो कहाँ के लोगों की मौत हुई है और कहाँ से कितने केस आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कि प्रदेश में रिकॉर्ड 16 संक्रमितों की मौत, पाँच नए मामले। तो हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को रिकॉर्ड कोरोना संक्रमितों की जो है 16 की मौत हो गई है। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज और डीडीयू शिमला में दाखिल नौ मरीजों की मंगलवार को कोरोना से मौत हो गई। इसमें छः मरीज शिमला जिले के ही रहने वाले हैं, जिनमें से चार मरीज शिमला शहर से हैं। एक ही दिन में राजधानी में कोरोना से नौ मरीजों की मौत का यह अब तक का सर्वाधिक आंकड़ा है। दो मरीजों ने दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल रिपन में दम तोड़ा। दोनों मरीज शिमला के रहने वाले हैं। कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव मृतक मरीजों की मौत की पुष्टि डीडीयू अस्पताल के वरिष्ठ चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर रमेश चौहान ने की है। Tibetan colony new bus stand के रहने वाले छिहत्तर साल के बुजुर्ग को 9 नवंबर को ही रात जो है डीडीयू अस्पताल लाया था। यहाँ से चिकित्सकों ने मरीज को आईजीएमसी रेफर करना चाहा, लेकिन कुछ ही देर में मरीज की मौत हो गई। शिमला के नज़दीक टोलेंट के पास रहने वाले बावन बानवे साल के बुजुर्ग की भी मंगलवार सुबह जो है मौत हो गई। बुजुर्ग का 30 अक्टूबर को कोविड नाइन्टीन टेस्ट जो है पॉजिटिव आया था और डीडीयू अस्पताल में दाखिल किया गया था। मरीज को हाइपरटेंशन के अलावा पाँच दिनों से कफ वाला निमोनिया था। वहीं मरने वालों में एक जाखू, एक संजौली, कोटगढ़, जोगिंद्रनगर मंडी, कोटी चिड़गांव और अर्की का मरीज शामिल है। इसके अलावा रिकांगपिओ के मरीज भी की भी मौत हुई है। सभी आईजीएमसी में दाखिल थे। मंडी में दो कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है। सुंदरनगर में सत्तावन वर्षीय बिजली बोर्ड के सहायक अभियंता की घर में मौत हो गई है। एसडीओ सुंदरनगर के विधायक राकेश जम्वाल के रिश्ते में चाचा लगते थे। वहीं करसोग के सनारली पंचायत में कोरोना से बहत्तर वर्षीय वृद्ध व्यक्ति की मौत हो गई। एसडीएम करसोग सुरेंद्र ठाकुर ने कहा कि कोविड प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार कर दिया है। मंडी के टारना निवासी उनसठ वर्षीय संक्रमित व्यक्ति ने नेरचौक अस्पताल ले जाते समय एम्बुलेंस में दम तोड़ दिया। गग्गल के 48 वर्षीय संक्रमित ने भी दम तोड़ दिया। वहीं कुल्लू के में कोरोना पॉजिटिव भाजपा चुनाव प्रकोष्ठ के जिला संयोजक की मौत हो गई है। वह पिछले दिनों कोरोना की चपेट में आए थे, जिसके बाद उनका पीजीआई में उपचार चल रहा था, लेकिन इस दौरान उनकी मौत हो गई। अठावन वर्षीय भाजपा नेता के निधन से भाजपा में शोक की लहर है। वहीं खनियारा निवासी कोरोना संक्रमित इकहत्तर वर्षीय बुज़ुर्ग की धर्मशाला अस्पताल में मौत हो गई। बिलासपुर में उनासी वर्षीय बुज़ुर्ग की मौत हो गई है। उधर मंगलवार को शाम तक जो है प्रदेश में कोरोना के जो है पाँच सौ बतालीस नए मामले आए हैं, जिसमें शिमला ज़िले में 121, कांगड़ा में सतहत्तर, कुल्लू उनासी, मंडी बावन, सोलन में इकतीस, किन्नौर चौंतीस, लाहौल स्पीति चौबीस, बिलासपुर अट्ठाईस, चंबा बावन, सिरमौर में आठ और हमीरपुर में सात नए मामले आए हैं। इसके साथ ही प्रदेश में जो है संक्रमितों का कुल आंकड़ा छब्बीस हज़ार आठ सौ आठ के पार पहुंच गया है। करीब पाँच हज़ार तीन सौ पैंसठ जो है सक्रिय मामले हैं और इक्कीस हज़ार सत्ताईस मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं। तीन सौ नब्बे कोरोना संक्रमितों की अब तक जो है मौत हो चुकी है। तो दोस्तों ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।